Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज मैं आपके लिए एक स्टोरी लेकर आई हूँ जो कि लेटर की फॉर्म में है, एक पत्र की फॉर्म में है और ये लिखा गया है एक दोस्त के लिए। एक दोस्त ने अपने दूसरे दोस्त के लिए लेटर लिखा है, तो आइए पढ़ते हैं। साथ ही में लेटर किस तरीके से लिखा जाता है इसके बारे में भी जानकारी हासिल करते हैं। सो, पहले तो है डियर सुरेश, जिसके लिए हम लिख रहे हैं डियर सुरेश, और यहाँ जगह का नाम है, फिर डेट है हैदराबाद 27 अगस्त 2024। This is Ramesh, मैं रमेश हूँ। तो सुरेश के लिए रमेश लेटर लिख रहा है। I apologise apologise for not meeting you during your visit to Hyderabad. Apologise means माफी मांगना, ये एक वर्ब है। तो मैं माफी माँगता हूँ, माफी चाहता हूँ, फॉर नॉट मीटिंग यू, आपको न मिलने के लिए, ड्यूरिंग योर विजिट, आपके विजिट के दौरान, ड्यूरिंग के दौरान, और विजिट होता है दौरा, जो आपने दौरा किया था, विजिट किया था, टू हैदराबाद, हैदराबाद में जो आपने एक विजिट किया था, दौरा किया था, उसमें आपसे न मिलने के लिए मैं माफी चाहता हूँ। टू हैदराबाद, हैदराबाद में लास्ट वीक, पिछले हफ्ते। सो रमेश सुरेश को लेटर लिख के बोल रहा है कि मैं आपसे माफी चाहता हूँ कि मैं आपको, जब आपने हैदराबाद का दौरा किया तो मैं आपको पिछले हफ्ते नहीं मिल पाया। Unfortunately I had a meeting in my office. Unfortunately means दुर्भाग्यवश, दुर्भाग्य की बात है कि मेरी उस समय ऑफिस में एक मीटिंग थी। आई हैड अ मीटिंग, मेरी एक मीटिंग थी ऑफिस में। अब पुरानी बातें याद करके रमेश अपने फ्रेंड को बोलता है, I remember how we enjoyed our childhood days in Manikonda village. तो एक गांव में जो दोनों दोस्त साथ रहते थे, आई रिमेम्बर, मुझे याद है, हाउ वी इंजॉयड, किस तरीके से हमने मजे लिए, मजे किए, आनंद उठाया, आवर चाइल्डहुड, अपने बचपन के दिनों में, इन मानिकोंडा विलेज। तो इस गांव में हमने किस तरीके से मजे किए अपने बचपन के दिनों में। Every day we played together in our garden. Every day हर दिन, वी प्लेड टुगेदर, हम लोग साथ खेलते थे, खेला करते थे अपने बगीचे में, in our garden. Our family was very big, हमारा जो परिवार था वो बहुत बड़ा था। There were twelve members in our family. So हमारे परिवारों में बारह सदस्य हुआ करते थे। I remember how we played in the moonlight. मुझे ये भी याद है कि हम किस तरीके से चांदनी रातों में बाहर खेला करते थे। Our grandma used to give us fruits and biscuits. हमारी दादी माँ हमको दिया करती थी फल और बिस्किट्स। तो यहाँ पे देखिए यूज्ड टू मतलब पास्ट में किसी आदत के बारे में जब हम बताते हैं तो हम इसका यूज करते हैं यूज्ड टू, कि ऐसा किया करते थे, ऐसा हम लोग किया करते थे, किया करती थी।
Our grandma used to give us fruits and biscuits. तो हम तब यूज्ड टू का यूज करते हैं जब हम पास्ट की बात कर रहे हो किसी हैबिट की। Our grandpa used to tell us fairy tales, और हमारे दादाजी हमको फेरी टेल्स में परियों की कहानियाँ सुनाया करते थे। यूज्ड टू टेल अस, हमको सुनाया करते थे परियों की कहानियाँ। अबाउट द प्रिंसेस मीन्स राजकुमारों के बारे में उनकी कहानियाँ। वॉरियर्स मीन्स योद्धाओं की कहानियाँ। एंड द विलेज बॉयज और गाँव के लड़के, गाँव के लड़कों के बारे में भी कुछ ना कुछ बताया करते थे हमारे ग्रैंडपा, हमारे दादाजी। नाउ अब देखिए एक paragraph में एक आइडिया हमने प्रेजेंट कर दिया। अब जो दूसरा है वो है प्रेजेंट की बात कर रहा है। Now I am working at Microsoft. तो दूसरा आइडिया जब शुरू किया तो दूसरा paragraph शुरू कर दिया। ये Letter Writing में हम लोग फॉलो करते हैं। मैं अभी माइक्रोसॉफ्ट कंपनी में, जो कि एक सॉफ्टवेयर कंपनी है, उसमें कंप्यूटर प्रोग्रामर के रूप में काम कर रहा हूँ हैदराबाद में। I am married, मेरी शादी हो चुकी है। And we have a child, और हमारा एक बच्चा है। My wife works at Dell, मेरी वाइफ भी काम करती है। वर्क्स है प्रेजेंट टेंस में है, सिंपल प्रेजेंट टेंस में। मेरी वाइफ भी काम करती है डेल में, हैदराबाद में, एज अ सिस्टम एनालिस्ट। तो ये मेरी वाइफ की पोस्ट है, सिस्टम एनालिस्ट के रूप में वो डेल कंपनी में काम करती है। You know city life is quite busy. अब तुम तो जानते ही हो कि शहर का जीवन जो है वो बहुत ज्यादा व्यस्त होता है। क्वाइट मीन्स बहुत और बिजी है व्यस्त। We start in the morning, तो हम लोग क्या है शुरुआत कर लेते हैं सुबह। Leave our child at the baby care centre, और अपने बच्चे को छोड़ देते हैं एक बेबी केयर सेंटर में जहाँ की छोटे बच्चों की देखभाल होती है। जो बच्चों ने अभी स्कूल जाना शुरू नहीं किया है उन बच्चों की देखभाल होती है बेबी केयर सेंटर में। तो वहाँ पे हम सुबह फिर अपने बच्चे को वहाँ छोड़ देते हैं। And come back in the evening with faded faces, और फिर हम वापस आते हैं केवल शाम के समय इवनिंग में with faded faces. Faces means चेहरे, और फेडेड हो गया जिनका रंग उड़ा हुआ हो क्योंकि थक गए हैं, सुबह से निकले हुए हैं। तो यहाँ पे फेडेड जो है वो एडजेक्टिव है जो कि डिस्क्राइब कर रहा है कि फेसेस कैसे हैं, नाउन नहीं। तो हम लोग वापस आते हैं इवनिंग में शाम को थके हुए चेहरों के साथ। We hardly find time to sit together. Hardly means बड़ी मुश्किल से, ये एडवर्ब है, ठीक है। तो वी हार्डली बड़ी मुश्किल से हम समय निकाल पाते हैं एक साथ बैठने का। हाउ डिस्गस्टिंग, और साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन है कि कितना बेकार चीज है, कितना नीरस है, इसमें कोई आनंद ही नहीं है। हाउ डिस्गस्टिंग, तो ये भी यहाँ पे एडजेक्टिव है Something which is very unpleasant तो उसको अच्छा नहीं लग रहा है, कह रहा है हाउ डिस्कस्टिंग कितनी बेकार चीज़ है। वी वर्क विद कंप्यूटर्स हम कंप्यूटर्स के साथ काम करते हैं। थिंक लाइक कंप्यूटर्स कंप्यूटर्स की तरह भी सोचने लग जाते हैं। एंड लिव लाइक कंप्यूटर्स और जीवन भी हम जो जी रहे हैं लाइक मीन्स उसके जैसा कंप्यूटर मशीन की तरह हम जीवन जी रहे हैं। We work with computers think like computers and live like computers we have forgotten our family हम लोग भूल चुके हैं अपने परिवारों को। फॉरगॉटन वर्ब थर्ड फॉर्म है और ये हैव के साथ लगा है तो ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। तो हम लोग अपने परिवारों को भूल चुके हैं क्योंकि अब तो हमारे पास समय ही नहीं है। सुबह निकल जाते हैं, शाम को आते हैं, अपनी फैमिली के ही साथ बैठने का टाइम नहीं है तो एक्सटेंडेड परिवार जो है उसके साथ तो हम सोचते हैं कि हम फैमिली को, परिवार को एक, एकदम भूल चुके हैं। अब यहाँ पे थर्ड paragraph शुरू हो गया। ये पुरानी बातें याद करके बताया गया है पिछले paragraph में। अब बोल रहा है कि I remember, तो आई यहाँ पे रमेश है, वो याद करके बोल रहा है I remember, मुझे याद है how we played gilli danda, किस तरीके से हम खेला करते थे गिल्ली डंडा। ये एक गेम है, पुराने टाइम पे गांव में ज़्यादातर लोग गिल्ली डंडे का गेम खेलते थे। हाइड एंड सीक, तो ये लुका छुपी का गेम होता है, hide and seek and kabaddi, तो ये हम चीज़ें तीनों गेम्स खेला करते थे। We went for swimming in our local tank every Sunday. हर रविवार को हम स्विमिंग के लिए, तैरने के लिए जाया करते थे, वो भी अपने लोकल टैंक, टैंक मतलब लोकल मीन्स स्थानीय और टैंक है टंकी, एवरी संडे हर रविवार को। Here we live in an apartment, और अब यहाँ की बात कर रहे हैं कि अब हम यहाँ पे रह रहे हैं एक फ्लैट में, जैसे कि बड़े शहरों में हाई राइज बिल्डिंग्स होती हैं, तो मल्टी स्टोरी फ्लैट, फ्लैट में रह रहे हैं। Where there is no room for, no room to play, जहाँ पे ये जो एक्सप्रेशन है नो रूम, ये फ्रेज, इसका मतलब है कि कोई भी जगह ना होना। नो रूम मीन्स कोई जगह नहीं है, प्ले मीन्स खेलने के लिए, क्योंकि ये फ्लैट है। Our flat is our world, और हमारा जो फ्लैट है यही हमारी दुनिया है। Just like a well for a frog, जिस तरीके से एक कुआं एक मेंढक के लिए होता है, पूरी जिंदगी एक मेंढक एक ही कुएं में रहकर बिता लेता है, तो जिस तरीके से एक मेंढक कुएं में रहता है उस तरीके से हम भी इस फ्लैट में रह रहे हैं। बाकी कुछ तो है नहीं, ना खेलने की जगह है, और यहाँ वहाँ देखिए तो बिल्डिंग ही बिल्डिंग है, तो इसलिए it is just like a well for a frog, ये भी हमारे लिए कुएं की तरह है जिसमें कि मेंढक रहता है। The world remains unheeded, so unheeded मतलब जिसमें कि कोई ध्यान ना दिया जाए, तो हमारी पूरी दुनिया जो है वो हमारे लिए अनहीडेड रहती है, मीन्स हमको नहीं पता चलता पूरी दुनिया में क्या हो रहा है, क्योंकि हमारी दुनिया तो हमारा फ्लैट ही है। और हम सुबह से शाम तक इतना काम में उलझे हैं कि बाहर क्या चल रहा है वो हमको पता ही नहीं है, बस ये फ्लैट ही हमारी दुनिया है। तो इस तरीके से रमेश अपने फ्रेंड को लेटर लिखते हुए पूरा बता रहा है सिटी लाइफ के बारे में। हाउ हैप्पी वी वर, अब दूसरा paragraph शुरू हो गया, इसमें फिर से पुरानी बातें याद कर रहा है। हाउ हैप्पी वी वर, हम कितने खुश थे। वी है तो इसलिए वर लगा है। इन आवर स्कूल, अपने स्कूल में हम कितने खुश थे। We use to sit in the same row, फिर से यूज टू लगा हुआ है, हम बैठा करते थे एक ही सिट मतलब बैठा करते थे सेम रो। अब रो होती है इस तरीके से जो लाइंस में रोज में क्लास में सीट्स या डेस्क लगे हुए रहते हैं, तो रोज में कह रहे हैं कि हम एक ही रो में बैठा करते थे। Did all the work together, सारा काम इकट्ठे करते थे, टुगेदर मीन्स एक साथ। And took part in the events, took ये जो है वर्ब सेकेंड फॉर्म है, और भाग लिया करते थे अलग अलग, कोई भी कार्यक्रम हुआ करता था उसमें हम इकट्ठे मिलके भाग लिया करते थे। I remember how Padmanabhaiah sir our class teacher, तो मुझे याद है कि किस तरीके से हमारे जो सर थे, हमारे जो क्लास टीचर थे, अप्रिशिएटेड अस, अप्रिशिएट मीन्स सराहना करना, प्रशंसा करना, वो किस तरीके से हमारी प्रशंसा करते थे, हमको सराहा करते थे। When we got the first prize in district science fair, कि जब हमको पहला प्राइज मिला, ये भी वर्ब सेकंड फॉर्म है, फर्स्ट प्राइज मिला डिस्ट्रिक्ट साइंस फेयर में हमको मिलकर जब फर्स्ट प्राइज मिला था, उन्होंने किस तरीके से हमारी सराहना करी थी। I remember how we went on a picnic to Koil Sagar, मुझे ये भी याद है किस तरीके से हम लोग पिकनिक में गए थे, और इस जगह का नाम है कोयल सागर में। तो पुरानी बातें याद करके अपने फ्रेंड को याद कर रहा है Ramesh. There we went boating, फिर वहां पे हमने बोटिंग करी थी। Our tour in Srisailam was memorable, और जो हम यात्रा पर गए थे श्रीशैलम में, तो वो भी याद करने योग्य है अभी भी। मेमोरेबल मीन्स स्मरणीय, जो कि याद करने योग्य हो। Still I remember the green hills full of trees that almost touch the sky. Still अभी भी मुझे याद है वो हरी पहाड़ियां जो कि पेड़ों से भरी हुई थी, और वो पेड़ यहाँ पे ट्रीज के लिए है दैट, वो पेड़ जो कि लगभग आसमान छू रहे थे, इतने ऊंचे ऊंचे पेड़ थे वहां पे उस पहाड़ी पे। I remember the roaring of the Krishna river. Roaring मतलब गर्जन, रोर से बना है, आईएनजी फॉर्म है इस वर्ब का। रोरिंग मीन्स गर्जन, आवाज, जोर की आवाज। मुझे याद है वो गर्जन कृष्णा रिवर का एट द डैम, बांध के पास। देयर इज नथिंग हियर, और यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है ये सब। I wonder at my child's silence. I wonder मुझे आश्चर्य होता है at my child silence. Silence मतलब चुप्पी, मौन, कुछ ना बोलना, क्योंकि एक ही बच्चा है पहले तो उसका, और वो भी क्या है बता रहा है कि मुझे आश्चर्य होता है अपने बच्चे की चुप्पी पर। He always sits in front of the computer, वो हमेशा, ऑलवेज हमेशा, सिट्स बैठता है, इन फ्रंट ऑफ आगे और कंप्यूटर के।
एंड प्ले गेम्स, और उसमें गेम्स खेलता है, प्लेस गेम्स, और उसमें गेम्स खेलता है। नेवर केयरिंग फॉर एनीवन, और किसी को भी कभी भी किसी की परवाह नहीं करता। केयर मीन्स परवाह करना, नेवर कभी भी नहीं, तो बस गेम्स खेलता रहता है और कभी भी किसी की परवाह भी नहीं करता। I remember the happy moments when our uncle visited us. मुझे तो याद है वो खुशी भरे पल या क्षण जब हमारे अंकल ने हमारे घर में आए थे या विजिट किया था, उन्होंने दौरा किया था हमारे घर का। He brought toys and fruits for us. वो लाए थे, ब्रिंग का पास्ट टेंस हो गया ब्रॉट, वो लाए हमारे लिए खिलौने और फ्रूट्स फल। Our aunts brought me a new dress for Dussehra. और मेरी आंटी लेकर आई थी मेरे लिए नई ड्रेस दशहरा फेस्टिवल के लिए। How we enjoyed Diwali. हमने दिवाली कितना एंजॉय की थी, कितना आनंद उठाया था। Still I hear the sound of crackers. तो अभी भी मैं सुन सकता हूँ उन पटाखों की आवाज़। क्रैकर्स मीन्स पटाखे। I can see the rockets flying into the sky. मैं अभी भी देख सकता हूँ रॉकेट्स जो कि उड़ रहे हैं आसमान की तरफ। Making the night full of light, और रात को बनाते हुए बिल्कुल चमकदार, फुल ऑफ लाइट चमकीली, जो कि चमक से भरी हो, ऐसी रात बनाते हुए रॉकेट्स हवा में उड़ रहे हैं, स्काई की तरफ उड़ रहे हैं। वेयर आर दोज डेज, वो दिन कहाँ चले गए। My child does not know his uncle और आंट। मेरे बच्चे को तो ये भी नहीं पता है क्या अंकल और क्या aunty. For him uncle and neighbour are the same. उसके लिए तो जो अंकल होते हैं और जो पड़ोसी होते हैं वो बिल्कुल सेम है, उनको भी वो अंकल ही बोलता है। लेकिन जो रिलेशन वाले अंकल हैं उनके बारे में उसको पता नहीं है, क्योंकि ज़्यादा रिश्तेदारों से मिलने का टाइम ही नहीं है हमारे पास। Sometimes I think of our childhood days. कभी कभार तो मैं अपने बचपन के दिनों को याद करता हूँ। I think of grandparents, uncles, brothers, sisters. और मैं सोचता हूँ दादा दादी, नाना नानी के बारे में, अंकल्स के बारे में, चाचा मामा के बारे में, ब्रदर सिस्टर, भाई बहनों के बारे में। वी मिस्ड देम, हम उनको मिस करते हैं, उनकी कमी को महसूस करते हैं। We missed the joy of the family, और हम फैमिली मतलब एक परिवार की खुशी को भी मिस करते हैं, उसकी कमी भी हमको पता लगती है, महसूस होती है। वी मिस देयर कंपनी, और हम अपने परिवारजनों की एक्सटेंडेड फैमिली जो है, रिलेटिव्स है, रिश्तेदार है, उनकी संगत को भी हम लोग मिस करते हैं, खाली लगता है हमको। We are missing many things in this busy life. हम लोग बहुत सारी चीज़ें मिस कर रहे हैं, उनकी कमी हमको खल रही है हमारे व्यस्त जीवन की वजह से। बिजी मीन्स व्यस्त, लाइफ हो गया जीवन।
Suresh, I don't know where those gardens have gone. तो देखिए अब यहाँ पर पूरा जो मिस कर रहा था वो सारा का सारा इस paragraph में बता दिया। अब नेक्स्ट paragraph शुरू हो गया, अभी की बात कर रहा है रमेश, बता रहा है कि Suresh, I don't know where those gardens have gone, मुझे तो नहीं पता कि वो वाले बगीचे कहाँ चले गए। Those fairy tales, परियों की कहानियां कहाँ चली गई। Those fruits, वो फल जो हमारे रिश्तेदार हमारे लिए लाया करते थे कहाँ चले गए। Those words of love and affection, वो शब्द जो कि प्यार और स्नेह से भरे होते थे वो कहाँ चले गए। अफेक्शन मीन्स स्नेह। सो वो प्यार भरे शब्द भी कहाँ गुम हो गए कुछ पता ही नहीं चला, क्योंकि अब तो साथ बैठने का ही टाइम नहीं है तो कहाँ से हम सुनाए कहानियाँ, कब हम रिश्तेदारों के पास पास जाए फ्रूट्स लेकर, और वो गार्डन्स में घूमने का टाइम ही किसके पास है। We have lost our real life in this unreal world. हमने तो अपना वास्तविक जीवन खो दिया है इस अवास्तविक दुनिया में। Anyhow I am happy that I have found time to write to you. So anyhow means जैसे तैसे, मैं खुश हूँ कि मुझे टाइम मिला आपको पत्र लिखने के लिए। Please come to me, तो मेरे पास प्लीज आप कृपया करके आइए। Let us remember our childhood days of joy. So आप मेरे पास आइए एंड let us remember, आइए हम याद करते हैं our childhood days of joy, खुशी से भरे हुए अपने बचपन के दिनों को हम इकट्ठे मिलके याद करते हैं। Your loving friend Ramesh, आपका प्यारा मित्र रमेश। सो, यही है वो दोस्त के नाम चिट्ठी। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और अगले वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching.